पूरी दुनिया में आजकल साइंटिफिक टेम्परामेंट बढ़ रहा है, रेशनलिटी बढ़ रही है, लॉजिक बढ़ रहा है और हम अनफॉर्चुनेटली जो कि उपनिषदों का देश है, जो कि लॉजिक का देश है, रेशनलिटी सबसे ज़्यादा भारत के अध्यात्म में रही है, सबसे ज़्यादा उपनिषदों में रही है, सबसे ज़्यादा प्रस्थान त्रयी में रही है। उस देश में आज मिस इन्फॉर्मेशन बढ़ रही है, सूडो साइंस बढ़ रहा है, mythology की इंटरेस्टिंग स्टोरियाँ बढ़ रही हैं। तो पता नहीं किस दिशा में जा रहा है, बड़ा चिंता का विषय है। डिस्क्रिप्शन में मैं आपको एक ami ganatra करके एक ऑथर है जो mythology के ऊपर बुक्स लिखते हैं, उनके पॉडकास्ट हैं, उनको आप सुन सकते हो। वो बात कर रही है शिव धनुष के बारे में कि कैसे शिव धनुष को उठाने के लिए पाँच हज़ार हट्ठे कट्ठे नौजवान लड़के चाहिए थे, तब वो उठता था। तो ये ami ganatra है या अमीश त्रिपाठी है या हिडन हिंदू वाले अक्षत गुप्ता, ये तीन चार पोस्टर बॉय है जो कि mythology को लेकर के इनकी मनोरंजक बातें करते हैं। और मैं तो इनका कोई दोष नहीं बोलता हूँ, क्योंकि इनके अगर व्यू देखो आप तो मिलियंस में हैं, तो कहीं ना कहीं समाज को भी इसकी ज़रूरत है, इसलिए ये बेचारे परोस रहे हैं। अमी जी की मैं सराहना करूँगा कि ठीक है, कुछ उसकी मजबूरी रही होगी तो, क्योंकि अब मार्केट इन चीज़ों का बना है तो उसको वो बातें करनी, पर वो काफ़ी अमीश जी और अक्षत जी से ami ganatra, उसने काफ़ी अच्छी बातें भी कही है। हमारी माँ जो भी हमारे महाभारत है, रामायण है, उसके काफ़ी सारे पहलू, तो I really appreciate हर। पर ये जो बात यहाँ पे वो कर रही है अमी जी कि भाई पाँच हज़ार अट्ठे कट्ठे नौजवान तब वो उठता था या उसको उठा सकते थे, तो अमी जी ऐसा नहीं था। शिव धनुष उठाना जनक वाला मतलब आप चक्रवर्ती सम्राट हो, पूरे भारत में अब आपका शासन होगा, आप मतलब सबसे टॉप पे चले जाते हो। आपने शिव धनुष उठाया, इसका मतलब है कि आप आसपास के जो भी राजा रजवाड़े हैं उनके भी अधीन नहीं हो, आप सबसे टॉप पे हो, जो भी किंगडमशिप उस वक्त चल रही थी भारतवर्ष में। तो शिव धनुष एक रिस्पॉन्सिबिलिटी था, एक सिंबल था, एक प्रतीक था। काफ़ी सारा प्रदेश आपके अंडर में आ जाता था और शिव धनुष उठाना मतलब आप ऐसे चक्रवर्ती सम्राट हो, राजा हो कि अब कोई अन्याय नहीं कर सकता, कोई अन्याय से किसी का अगर राज्य लेता है तो आप उसमें इंटरफियर करोगे, आपका शासन चारों ओर चलेगा, सुशासन चलेगा, सही अर्थ में राम राज्य। तो ये सब एक एक सिंबॉलिक तौर पे था। तो इसको उठाने वाला मतलब वो रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता है कि हाँ मैं लो एंड ऑर्डर को ठीक रखूँगा, समाज में संस्कारों को ठीक रखूँगा, तो उस संदर्भ में है। तो ठीक है, अमी जी की मैंने बोला ना कि लोगों को यही सुनना इसलिए इनको बोलना पड़ता होगा, पर वास्तव में हमारा जो mythology, हमारे सब कुछ बहुत ही इंसान के तौर पे ही वो लिखे गए, वो सब होमोसेपियंस थे हमारी तरह, कोई तिलिस्मी जादुई शक्ति या चमत्कार नहीं थे उनमें। हाँ, उन्होंने अपने शौर्य से, अपने पौरुष से, अपनी हिम्मत से ऐसी चीज़ें की कि हम उनको भगवान मानते हैं, हमको पूजनीय मानते हैं, हम उनको आदर्श मानते हैं। तो इसी बातों को हमें फैलाना चाहिए।